हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? होपफुली आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और एक न्यूज़ जो आपको पता चल गई होगी, C S I R U G C NET June 2022 की आंसर की जो है वो रिलीज़ कर दी गई है। इसका आपको बेसब्री से इंतज़ार था। और इसको डाउनलोड कैसे करना है सर, तो उसका जो है सबसे पहले आपको csirnet की ऑफिशियल साइट पे आना है। देन आपको यहाँ पर एक लेटेस्ट न्यूज़ पे एक जो है लिंक मिलेगा, display question paper and answer key challenge, यहाँ आपको क्लिक करना है। उसके बाद जो, जो रेड कलर से जो आपको लिंक गिवन है इस पर आपको क्लिक करना है बेटा। एंड देन यहाँ पर आपको लॉगिन ऑप्शन गिवन है, जिसमें आपको through application number and password, अगर आपको पासवर्ड याद नहीं है तो आप अपने एप्लीकेशन नंबर या फिर डेट ऑफ बर्थ को लगा करके अपना जो आंसर की है वो निकाल सकते हैं। साथ ही आप जो क्वेश्चन पेपर को जो आपको डाउटफुल क्वेश्चंस लग रहे हैं उनको अगर आप चैलेंज करना चाहते हैं कि नहीं ये ऑप्शन जो है आपने गलत दिया है, ऐसा ऑप्शन होना चाहिए, तो उसके लिए भी आप जो है चैलेंज कर सकते हैं। ऑलराइट बेटा, तो आंसर की निकालने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपना एप्लीकेशन नंबर फिल करेंगे, ठीक है बेटा। उसके बाद जो है जो आप अपना application number, date of birth लगाने के बाद जब आप सबमिट करेंगे, कंफर्म करेंगे, तो आपको ऐसा कुछ ऑप्शन नज़र आएगा जहां पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर, जो आपका नेम है वो गिवन होगा। और साथ ही यहाँ पर जो है बेटा आपका डाउनलोड कंफर्मेशन पेज, अगर आप कंफर्मेशन पेज डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो आप डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही व्यू क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा आप लोगों को यहाँ पे केमिकल साइंस का, जो भी जिस भी प्रकार से जिस भी सब्जेक्ट से आप स्टूडेंट्स हैं उनकी, ठीक है। और साथ ही व्यू चैलेंज आंसर की, ठीक है, आप अपना आंसर की भी देख सकते हैं और चैलेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो है इस पर क्लिक करना है और उसके बाद जो है अपना आप जो है अपना आंसर की बेटा निकाल पाएंगे। ऑलराइट बेटा, अब एक क्वेश्चन सर चैलेंज कैसे करेंगे, तो उसके लिए बेटा थोड़ा सा आप ध्यान देना कि यहाँ पे ना सब्जेक्ट लिखा हुआ है, क्वेश्चन आईडी लिखी हुई है, करेक्शन करेक्ट ऑप्शन लिखा हुआ है, और साथ ही देखिए आपका जो क्वेश्चन नंबर आईडी है 41, इसका का जो करेक्ट आंसर है आंसर की के अकॉर्डिंग 161 है, ठीक है। और अगर आप किसी क्वेश्चन को जो है, जो है चैलेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर 161, 162, 163, 164, यहाँ पर इस प्रकार से जो है आप क्लिक करके जो है चैलेंज कर सकते हैं कि नहीं ऐसा कुछ ऑप्शन होना चाहिए। ऑलराइट बेटा, अभी कुछ समझ में आया कि कैसे चैलेंज करेंगे। तो इस प्रकार से आपको अगर किसी प्रकार से क्वेश्चन में डाउट है तो आप इसे जो है, जो है बेटा चैलेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो आप जो है यहाँ पे सेव योर क्लेम पे जो है ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद जो है आपका जो चैलेंज है वो स्वीकार कर लिया जाएगा, वो आगे पहुंच जाएगा, ठीक है बेटा। तो इस प्रकार से आपको आंसर की को चैलेंज करना है और कोई फीस नहीं है इसकी, ठीक है। सो जरा करके देख लेते हैं किसी भी एक ऑप्शन को, ठीक है, दिखाई देते हैं आप लोगों को। तो इस प्रकार से है, तो चलिए, तो ऐसे जो है आपका चैलेंज जो है वो स्वीकार कर लिया गया है, ठीक है। तो save your claim and pay fees. चलिए देखिए फीस कितनी लगेगी बेटा, फीस लगेगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बेटा आपको फीस लगेगी, ऑलराइट। और जो फीस है वो चार सौ रुपये की है, अब मैंने आप लोगों को बता दिया है, ठीक है बेटा। और मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। और आपने कौन कौन से क्वेश्चन चैलेंज किए हैं वो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे नज़र आ रहे होंगे। 47 वाला क्वेश्चन आपने जो है चैलेंज किया है, 48 वाला किया है, और करेक्ट ऑप्शन 187 था, 189 था, और आपने कौन से ऑप्शन क्लिक किया है 186। ये मैंने रेंडमली किया है, ऐसा नहीं है, मैंने आपको दिखाया है केवल, ठीक है बेटा। सो चीज़ें समझ में आई होंगी, होपफुली वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video. और हाँ, जय किसान, जय भारत, वंदे मातरम।